foundation season 2 episode 2 में दिखाया गया कि कैसे फाउंडेशन ने नए ग्रहों को लाने के लिए अपनी उन्नत तकनीक को एक धर्म में बदल दिया है, जिसे पहले से ही एक नए साम्राज्य के रूप में वर्णित किया जा सकता है। फाउंडेशन के पास टर्मिनस के नज़दीक के अन्य परिधीय राज्यों की तुलना में कहीं अधिक तकनीक है, फिर भी वैज्ञानिकता रणनीति टर्मिनस और उन ग्रहों के बीच एक मजबूत बंधन बनाने में मदद करती है। फाउंडेशन के हरी सेल्डन को अब एक ऐसे भविष्यवक्ता के रूप में देखा जाता है जिसने गैलेक्टिक स्पिरिट की बात की थी, और वॉल्ट से सेल्डन की वापसी को एक धार्मिक घटना के रूप में माना जाता है। हालांकि सेल्डन वॉल्ट से प्रकट नहीं हुआ। इसके बजाय वार्डन जैगर मरने से पहले बस यही कह सकते थे कि hober mallow को ढूंढो। hober mallow, स्मिर्नो ग्रह का एक व्यापारी, पहली बार इसहाक असिमोव की द मर्चेंट प्रिंसेस में दिखाई दिया, जो मूल फाउंडेशन उपन्यास की पांचवीं और अंतिम लघु कहानी है। द मर्चेंट प्रिंसेस फाउंडेशन के दूसरे सेल्डन संकट की घटनाओं के 75 से अधिक वर्षों के बाद घटित होता है, जिसे फाउंडेशन सीजन 2 वर्तमान में कवर कर रहा है। इस बिंदु पर फाउंडेशन शो की टाइमलाइन फाउंडेशन बुक की टाइमलाइन से काफ़ी भिन्न हो गई है। इसलिए किताबों में hober mallow की कहानी की तुलना फाउंडेशन सीजन 2 के चरित्र के साथ तुलना करना मुश्किल है। पुस्तक में फर्स्ट फाउंडेशन के निर्माण के लगभग 150 साल बाद मेलो खेल में आता है। फाउंडेशन शो में हरी सेल्डन की मृत्यु और फाउंडेशन सीजन 2 की घटनाओं के बीच 150 से अधिक वर्ष बीत चुके हैं। हालांकि दूसरा सेल्डन संकट अभी शुरू हुआ है। भले ही शो की टाइमलाइन किताबों से कितनी अलग होगी, ये स्पष्ट है कि फाउंडेशन में hober mallow की भूमिका महत्वपूर्ण होगी और सैकड़ों वर्षों तक चल सकती है। म्यूल, जो 150 वर्षों से लेकर भविष्य तक के गाल डॉनिक के दृष्टिकोण में दिखाई देता है, hober mallow का उल्लेख करता है। किताबों में गाल या साल्वोर की तुलना में म्यूल का मेलो से अधिक लेना देना है, लेकिन वर्तमान समय की कहानियों में भी मौलों के होने की उम्मीद है। वार्डन जेगर, जिनकी foundation season 2 episode 2 में वॉल्ट में प्रवेश करने की कोशिश के बाद मृत्यु हो गई, ने टर्मिनस में मौजूद लोगों से hober mallow को खोजने के लिए कहा। ये सब इस बात की पुष्टि करता है कि फाउंडेशन शो की टाइमलाइन के इस बिंदु पर मेलो पहले से ही मौजूद है, जो किताबों से एक बड़ा बदलाव है। फाउंडेशन पुस्तक में मेलो की भूमिका इस बात से संबंधित है कि फाउंडेशन अपने पक्ष में वाणिज्य का उपयोग कैसे कर सकता है, फिर भी फाउंडेशन सीजन 2 अभी भी हरी सेल्डन की योजना के धार्मिक युग को कवर कर रहा है। ये देखना दिलचस्प होगा कि hober mallow foundation season 2 की वर्तमान समय रेखा में कैसे फिट बैठता है। फाउंडेशन सीजन 2 में हरी सेल्डन की चेतना के वर्तमान में दो अलग अलग संस्करण हैं, हालांकि उनके बीच एक संबंध प्रतीत होता है। प्राइम रेडिएंट के हरी सेल्डन, जो गाल और साल्वोर के साथ हैं, ने गाल के दृष्टिकोण से hober mallow के महत्व के बारे में सीखा। गाल द्वारा अपने भविष्य के बारे में जानने और hober mallow के बारे में जानने के कुछ ही समय बाद टर्मिनस में वॉल्ट सक्रिय हो गया। हालांकि हरी सेल्डन की चेतना प्रकट नहीं हुई। इसके बजाय वॉल्ट ने संभवतः वार्डन जैगर के माध्यम से बात की और फाउंडेशन से hober mallow को खोजने के लिए कहा। वॉल्ट का डिज़ाइन बदल गया और उस पर मेलो का नाम लिखा गया।
मूल फाउंडेशन पुस्तक में hober mallow आकाशगंगा पर फाउंडेशन की शक्ति और प्रभाव स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये किरदार साल्वोर हॉर्डिन द्वारा उपयोग की गई रणनीति से बहुत अलग रणनीति का उपयोग करता है, हालाँकि यह सब हरी सेल्डन की योजना में फिट बैठता है। सेल्डन पहले से ही क्यों चाहता है कि मेलो फाउंडेशन के साथ काम करे जबकि यह अभी भी अपने धार्मिक युग में है, यह एक रहस्य है। foundation season 2 episode 2 में फाउंडेशन के सदस्यों को गैलेक्टिक स्पिरिट और पैगंबर हरी सेल्डन की शिक्षाओं को अन्य ग्रहों पर फैलाते हुए देखा गया है। फाउंडेशन की वैज्ञानिकता हरी सेल्डन की योजना के इस हिस्से के केंद्र में है।